हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे और आपकी स्टडी जो है वो बेहतर तरीके से चल रही होगी। इस वीडियो में मैं हम बात करने वाले हैं Railway NTPC और ग्रुप डी के बारे में। जो high power committee का गठन हुआ था उनकी रिपोर्ट जो है वो आज चार मार्च को आने वाली थी। तो high power committee ने जो है अपनी रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ Railway को सौंप दी है। मिनिस्ट्री ऑफ Railway डिसीजन लेगा कि हमें क्या बदलाव करना है। तो इस वीडियो में हम सारी अपडेट को देखने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की कटिंग है और ये आज ही की कटिंग है, यानी कि चार मार्च की। और इसके अंदर लिखा हुआ है कि विद्यार्थियों ने की थी ntpc का रिजल्ट बीस गुना अधिक देने की मांग, Railway भर्ती बोर्ड कमेटी ने रिपोर्ट सौंपी, मिल सकती है राहत, ये इसमें लिखा हुआ है। और अगर हम बात करते हैं कि इन्होंने क्या-क्या इसके अंदर किया है और बाद में इसका रिजल्ट क्या निकला है, तो चलिए वो देख लेते हैं। इसके अंदर आप देख सकते हैं पटना अभिषेक कुमार, रेल मंत्री की ओर से बनाई गई पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी ने ntpc स्नातक स्तरीय रिजल्ट व ग्रुप डी परीक्षा को लेकर अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ Railway को इन्होंने जो है अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। और इसके अंदर इन्होंने बताया गया कि उम्मीद की जा रही है कि कमेटी अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला लेगी। यानी कि अभ्यर्थियों के पक्ष में फैसला लेने का मतलब यह है कि जैसे ntpc में इन्होंने कहा था कि रिवाइज रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा, यानी कि बीस गुना कैंडिडेट जो हैं पोस्ट से वो लिए जाएंगे। और rrc group D के अंदर इन्होंने सी बी टी टू को कैंसिल आउट करने की बात की गई थी, तो वो सब हो सकता है। इसके अंदर आगे लिखा है कि इस आंदोलन में पकड़े गए जो कैंडिडेट पकड़े गए थे वो अभी तक बेल, उनकी बेल नहीं हुई है। और इसी को देखते हुए छात्रों के आंदोलन के बाद रेल मंत्री ने छब्बीस जनवरी को पाँच सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी बनाई थी। इस कमेटी ने देश भर में सभी rrb में जाकर कैंडिडेट से बातचीत की है, इनकी समस्याओं को सुना। Railway की ओर से कैंडिडेट से ऑफलाइन और ऑनलाइन आवेदन मांगे थे। यह आवेदन सोलह फरवरी तक आपको जमा करने थे और उसके बाद चार मार्च को यानी कि आज ही की डेट में इनकी जो रिपोर्ट है उच्च स्तरीय कमेटी की वह सौंपी जानी थी। तो इन्होंने डेट के अकॉर्डिंग आज ही अपनी जो रिपोर्ट है वो सौंप दी है। और इसके अंदर ऊपर जो ये लिखा हुआ करीब सात लाख। इसके अंदर आप ये भी देख सकते हैं कि कैंडिडेट से प्राप्त आवेदन के बाद कमेटी की को सही तथ्यों के आधार पर रिपोर्ट बनाकर चार मार्च तक रिपोर्ट जमा करनी थी, यानी कि आज ही के दिन इनको रिपोर्ट जमा करनी थी और इन्होंने जो है अपनी रिपोर्ट जमा कर दी है। वहीं आप इसके अंदर देख सकते हैं करीब सात लाख कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा। रेल मंत्रालय ने सूत्रों की माने, जानकारियों की माने तो ntpc स्नातक स्तरीय रिजल्ट में सुधार करते हुए इसकी संख्या, इसमें इसकी संख्या बढ़ाई जाएगी। सीटों के बीच गुणा रिजल्ट 20 सीट से 20 गुना रिजल्ट जो है वो जारी किया जाएगा। करीब सात लाख से अधिक कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा। इसके अलावा Rrc के छात्रों के ईडब्ल्यूएस ईडब्ल्यूएस के छात्रों के सर्टिफिकेट, नए सर्टिफिकेट की छूट दी जाने की संभावनाएं हैं। इसके अलावा ग्रुप डी की परीक्षा को सिर्फ एक बार कराने की संभावना है। हालांकि छात्रों की संख्या अधिक है, इसकी वजह से मंथन होगा, यानी मंथन का मतलब इस पर विचार किया जाएगा, क्योंकि Rrc group D के अंदर जो है वो कैंडिडेट ने बहुत ही ज़्यादा तादाद में फॉर्म फिल कर दिए गए हैं, तो इसके अंदर अभी कहना मुश्किल है कि क्या होगा। अब इस पर जो लास्ट फैसला होगा वो मिनिस्ट्री ऑफ Railway लेगी कि रिवाइज्ड रिजल्ट देना है या नहीं देना, Rrc group D से सीबीटी टू हटाना है या नहीं हटाना, तो उनका अभी तक कोई नोटिस नहीं आया है। अब इस पर लास्ट फैसला जो है मिनिस्ट्री ऑफ Railway लेगी, तो उसको एक या दो दिन लग सकते हैं और जैसे ही मिनिस्ट्री ऑफ Railway का फैसला आएगा उसी के साथ आपकी ntpc टू और rrc group D की जो एग्ज़ाम डेट है वो अनाउंस कर दी जाएंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you for watching.